दोस्तों अगर आपने bpsc tre 3.0 का एग्जाम दिया है तो आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप सभी को दोस्तों रिजल्ट का वेट है, आपकी OMR sheet जो है वो तो जारी कर दी गई है, बट जो है आंसर की अभी तक जारी नहीं की गई है। वो कब तक आएगी इसके बारे में मैंने आप सभी को अपडेट भी किया था। और दोस्तों OMR sheet को लेकर के जो गड़बड़ी दिख रही है आप सभी को, इसको लेकर के जो बीपीएससी की तरफ से जो है नोटिस भी जारी की गई है कि इस पर अगर आपको आपत्ति है तो उसकी जो डेट बताई गई है, आप लग रहा है कि आपके OMR में मिस्टेक हुई है बीपीएससी की तरफ से, आयोग की तरफ से, तो आप जो है उस पर आपत्ति कर सकते हैं 27 अगस्त तक। आपने देखा होगा दोस्तों कि उसमें जो है जिस बच्चे ने बब्बल नहीं फिल किया है उसके रिस्पॉन्स शीट में भी जो है वो चीज़ें शो हो रही हैं कि उसने इस क्वेश्चन का ये ऑप्शन करेक्ट किया है। जिन्होंने ब्लैंक किया था उन पर जो है रिस्पॉन्स शीट पर जो है वो चीज़ें शो कर रही हैं। जिन्होंने ऑलरेडी बब्बल किया था उन पर ब्लैंक शो कर रहा है। इस तरह की चीज़ें देखने को मिली हैं। तो उनकी तरफ से बोला गया है कि ये सारी चीज़ें जो है फिर से रीचेक होंगी और उस पर जो है फिर से काम होगा, यानी आपकी OMR sheet को जो है फिर से चेक किया जाएगा, चाहे जो आपत्ति करता है उसका भी, जो नहीं करता है उसका भी, यानी सभी की OMR sheet, चाहे आपने PRT दिया हो, 6 to 8 दिया हो, 9 to 10 दिया हो या फिर 11 to 12 दिया हो, सभी का OMR sheet जो है फिर से चेक किया जाएगा। अब दोस्तों रिजल्ट की बात करें तो रिजल्ट में अभी आपका टाइम है, क्योंकि अगस्त के लास्ट वीक तक अगर 27 तक जो है इसकी आपत्ति की टाइम दी गई है तो इसके बाद ही कहीं आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगस्त से सितंबर के फर्स्ट वीक तक भी जा सकता है। तो ऐसे में बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट आए हुए हैं कि मैम कंफर्म ये हो जाता या फिर हम आंसर की से मैच कर लेते तो ये कंफर्म हो जाता कि जो है हमारे कितने बन रहे हैं कितने नहीं बन रहे हैं, तो डीवी के लिए हम जो है रेडी हो जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आपने 6 to 8 का एग्ज़ाम दिया है, चाहे आप जिस जिस सब्जेक्ट से आपने दिया हो, चाहे आपका साइंस मैथ हो या फिर SST से हो, हिंदी से हो, इंग्लिश से हो, उर्दू से हो, लैंग्वेज में आपका कोई भी हो, तो आपका जो जनरल पेपर है 40 क्वेश्चन, उसको लेकर के 3-4 क्वेश्चन पर डाउट बना हुआ है सभी का कि इसमें जो है कौन सा अब जो फाइनल आंसर की, ऑफिशियल आंसर की आती है उसमें क्या करेक्ट होगा। तो हम लोग यहाँ पर सब कुछ जो चीज़ें मैंने एनालिसिस की हैं उस पर जो है हम लोग क्लियर देखने वाले हैं कि क्या कुछ है इसको लेकर के। तो हम जो 40 नंबर है आपका जो जनरल पेपर यानी GS का पेपर, उसको हम देखेंगे। तो दोस्तों आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, इससे आपकी चीज़ें जो है क्लियर होती जाएंगी। यहाँ ये तो आपका लैंग्वेज का पेपर है, यहाँ से हम लोग स्टार्ट करते हैं 31 क्वेश्चन से। यहाँ पे दोस्तों देख पा रहे होंगे part second general studies 6 to 8 का है आपका। तो यहाँ पे इसको लेकर के बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट भी आए हुए हैं, तो यहाँ पे हम इसको पूरा डिटेल देखेंगे। तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी ऑथेंटिक अपडेट आपसे जो है छूटने ना पाए। यहाँ पे 31 जो है क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, मैथ का क्वेश्चन है। यदि x की पावर 4 प्लस y की पावर 4 इक्वल टू 17 तथा x plus y equal to 1 हो तो x square y square - 2xy का मान क्या होगा? तो इसमें इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ए वाला है, 8 जो है इसका करेक्ट है। सेकंड जो 32 क्वेश्चन है देख सकते हैं, निम्न ऑक्साइडों में कौन सा जल में घुलनशील है? तो इसमें जो है CaO है, आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। बहुत से अभ्यर्थियों के कमेंट आए हैं इससे लेकर के, तो दोस्तों यहाँ पे सब कुछ क्लियर आप लोग देख लीजिए, अपने नंबर को काउंट करते हुए चलिएगा। भारत में घड़ियाल प्रजनन केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो दोस्तों ये जो है मुरैना मध्य प्रदेश में किया गया है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट है, इसमें कोई कंफ्यूजन ही नहीं है आपके ये जो क्वेश्चन है। अब अगला हम देखेंगे 34 वाला, कितने वर्षों में 7508% साधारण ब्याज पर दोगुना हो जाएगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा अगर आप सॉल्व करेंगे तो दोस्तों इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 12.5 वर्ष, ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 35 आप देख पा रहे होंगे, सुभाष चंद्र बोस किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे? ये आपका कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, इसको लेकर के बहुत से अभ्यर्थी कंफ्यूज हैं कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, क्या 1938 होगा या फिर 1939 होगा, लेकर के ये डाउट बना हुआ है। तो यहाँ पे वो जो है अभी कंफ्यूजन में है, तो यहाँ पे आप चेक कर लीजिए, इस चीज़ को समझ लीजिए। दोस्तों देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें, जैसा कि पूछा गया है कि सुभाष चंद्र बोस किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, तो वो जो है 1938 में भी थे, हरिपुरा अधिवेशन जो था। 1939 की बात करें तो इसमें जो है त्रिपुरा अधिवेशन में, तो जिस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है कि सुभाष चंद्र बोस किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, तो वो तो दोनों में थे, किसी एक में तो थे नहीं, तो 38 में भी होगा और 1938 में भी होगा, 1939 में भी होगा, तो ऑप्शन आपका डी करेक्ट होगा। अब यहाँ पे बहुत सारे जो अभ्यर्थी हैं वहाँ पे जो है क्रॉस क्वेश्चन भी कर सकते हैं, बट दोस्तों यहाँ पे इस चीज़ को समझिएगा कि सेम यही क्वेश्चन जो है आपका हेड मास्टर में पूछा गया था। हेड मास्टर में आप देखेंगे तो सेम यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है और उसका ऑप्शन डी ही है, यानी बीपीएससी की तरफ से जो आंसर बताया गया, जो आंसर की में उसका आंसर डी ही है, तो आप जो है आपको डी ही मान के चलना है क्योंकि ये ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला जो है आप 37, इसको लेकर के बहुत डाउट था अभ्यर्थियों को 35 में। 36 देख पा रहे होंगे, हाल ही में नेपाल सरकार द्वारा किस शहर को, अगर आपका डी है दोस्तों तो यहाँ पे आप एक नंबर काउंट कर लीजिएगा। हाल ही में नेपाल सरकार द्वारा किस शहर को देश की पर्यटन राजधानी घोषित किया गया है? तो वो किया गया है यहाँ पे पोखरा को, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलेंगे हम लोग 37 क्वेश्चन पे, आप लोग देख पा रहे होंगे साइमन कमीशन के गठन की घोषणा कब की गई थी? तो यहाँ पे जो साइमन कमीशन की गठन की घोषणा है दोस्तों वो 8 नवंबर 1927 को की गई थी। तो आप देख सकते हैं ऑप्शन में 8 नवंबर 1928 दिया गया है जो कि नहीं है, 8 नवंबर 1929 दिया गया है। ये जो डेट दी गई है काफ़ी जो है कंफ्यूज करने वाली है, 8 दिसंबर 1927 दिया गया है। आप देख सकते हैं बहुत से अभ्यर्थियों ने इसे ही जो है करेक्ट किया है, बट आपका दिसंबर नहीं है वो नवंबर है, 8 नवंबर 1927। बहुत जो है यहाँ पे कंफ्यूज किया गया इसको, इस ऑप्शन को दे करके सब जो है सारी जो पास की डेट थी वही दे दी गई है। तो इसमें जो आपका ऑप्शन होगा दोस्तों 37 का वो हो जाएगा आपका ई वाला, यानी उपयुक्त में से कोई नहीं, ई वाला जो ऑप्शन आपका है ये वाला करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब अगला देखेंगे हम इसको लेकर के भी जो है क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी 8 दिसंबर 1927 लगाए हैं, बट ये नहीं होगा, 8 नवंबर 1927 है। निम्न में से कौन सा गैर ओहमिक प्रतिरोध का प्रतिनिधित्व करता है? ऑप्शन 38 का आप देख पा रहे होंगे, तो दोस्तों ये है टार्च बल्ब है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला देखेंगे, अगला यहाँ पे आप देख सकते हैं 38। अगला जो क्वेश्चन है वो निम्न में से कौन सा गैर ओहमिक प्रतिरोध का प्रतिनिधित्व करता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा टार्च बल्ब, यानी सी वाला ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है इसको भी लेकर के डाउट बना हुआ है, जो कि आप लोग अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे 39 वाला। भारत में ज्वारीय एवं तरंग ऊर्जा उत्पादन के लिए अधिक अनुकूल परिस्थितियां कहाँ पाई जाती हैं? तो अगर दोस्तों इसमें उपयुक्त सभी होता, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे उपयुक्त में से कोई नहीं, और डी जो है उपयुक्त में से अगर सभी होता तो खंबात की खाड़ी भी हो जाता, कच्छ की खाड़ी भी होता, बट यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो उपयुक्त सभी नहीं दिया गया है, यानी उपयुक्त सभी नहीं दिया गया है, तो अब आपको इन्हीं दोनों में से देखना है, खंबात की खाड़ी कच्छ की खाड़ी में। तो अधिक की बात की जाए तो दोस्तों यहाँ पे खंबात की खाड़ी होगा। अगर आपने एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ा होगा तो उसमें साफ तौर पे है सारी चीज़ें कंफर्म है। तो ये खंबात की खाड़ी, इसको लेकर के बहुत से डाउट बने हुए हैं। तो दोस्तों आपने अगर खंबात की खाड़ी किया है तो आप एक नंबर यहाँ पे प्लस करिएगा, कच्छ की खाड़ी नहीं होगा। अगर आपका डी उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन रहता तब डी के साथ जाता, बट यहाँ पे हम अधिक वाले को लेंगे तो अधिक में खंबात की खाड़ी आएगा, ठीक है। अगला जो 40वां क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसका मान पूछा गया 0.03125 की पावर -2/5 का मान पूछा गया है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो 4 होगा। अगला जो क्वेश्चन दिया गया है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत बिहार विधान परिषद के प्रथम निर्वाचित सभापति कौन थे? 41 का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा राजीव रंजन सिन्हा, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे यहाँ पे 42, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने हाल ही में विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार के क्षेत्र में राष्ट्रीय पुरस्कारों के एक नए सेट की घोषणा की, जिसे राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार के नाम से जाना जाता है, जिसके लिए सभी श्रेणियों के पुरस्कारों के लिए पुरस्कार समारोह हर साल आयोजित किया जाएगा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों यहाँ पे बी वाला होगा, 23 अगस्त राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के दिन। यहाँ पे बहुत से अभ्यर्थियों ने, जैसा कि यहाँ पे दिया गया राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार, तो उसकी वजह से बहुत से अभ्यर्थियों ने 28 फरवरी जैसा कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस का दिन को जो है बहुत ज़्यादा अभ्यर्थियों ने करेक्ट किया है। आपका यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो बी है। अगला जो देखेंगे, केंद्रीय विधानसभा में हानि रहित बम किसने फेंका? तो ये क्वेश्चन कई बार रिपीट किया गया है बीपीएससी की तरफ से, तो इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो है Batukeshwar Dutt, option A correct हो जाएगा, इसमें कुछ पूछना ही नहीं है। अगला जो देख पा रहे होंगे, प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष जल उपलब्धता के आधार पर भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो यहाँ पे 133वां स्थान है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। यदि 1/5 की पावर यहाँ पे 3 6 इक्वल टू 0.008 हो तो 0.25 की पावर x का मान क्या होगा? इसका जो मान होगा दोस्तों वो जो है यहाँ पे 0.25 होगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो। बिहार दिवस मनाया जाता है, 46 वाला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, तो ये जो है 22 मार्च को बंगाली प्रेसिडेंसी से अलग होने के उपलक्ष्य में, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। आप लोग अपना जो नंबरिंग है देखते हुए चलिएगा अपने क्वेश्चन को मैच, क्योंकि इसमें 3-4 क्वेश्चन को लेकर के डाउट बना हुआ था। सिनेमा में आजीवन योगदान के लिए दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ये वहीदा रहमान को किया गया है, ऑप्शन सी करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा सही है? 48 क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, तो इसमें आपका बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, हमारे शरीर में मलेरिया परजीवी का भंडारण स्थल है। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत से लोग प्लीहा करके आए हैं, बट जो है जो करेक्ट आंसर होगा 49 का, इसको लेकर के भी जो है अभ्यर्थियों के काफ़ी जो है कमेंट थे। हमारे शरीर में मलेरिया परजीवी का भंडारण स्थल जो है दोस्तों वो यकृत है, सी है। बहुत लोग प्लीहा भी बोल रहे हैं, बट आपका जो करेक्ट आंसर होगा यकृत होगा। तो जिन्होंने यकृत पर टिक किया होगा आप लोग अपने नंबर को यहाँ पे काउंट कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों यहाँ पे जो अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए अफ्रीकी सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था 1968 में, ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, निम्न में से कौन सा कोलाइड नहीं है? इसमें से पूछा है कि कौन सा कोलाइड नहीं है 51 का, तो दोस्तों ये सिरका है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मैग्नीज का उपयोग कहाँ किया जाता है? इसको भी लेकर के डाउट बना हुआ है, डी को लेकर के, तो बैटरी को लेकर के। तो दोस्तों अभी जो है मैग्नीज का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो जो बैटरी ही आप मान के चलिए, बैटरी उत्पादन में। बाकी जो है डी भी बहुत बच्चे बोल रहे हैं, अभ्यर्थी बोल रहे हैं कि डी करेक्ट होना चाहिए, बट दोस्तों जहाँ तक मैंने भी चेक किया है तो यही चीज़ें निकल के आ रही है कि बैटरी ही होगा, तो आप यहाँ पे इसको मान सकते हैं। अगर क्वेश्चन नंबर 53 को हम यहाँ पे देखें, निम्न में शरीर का कौन सा अंग शरीर के संतुलन को नियंत्रित करता है? तो ये आपका आंसर होगा इसमें 53 का, कौन सा अंग शरीर के संतुलन को नियंत्रित करता है, तो वो आपका सेरेब्रम है, बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वास प्रक्रिया के लिए निम्न में कौन सा कथन सत्य है? 54 का अगर देखें दोस्तों यहाँ पे है ऊर्जा स्रावित होती है तथा एटीपी के रूप में भंडारित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है 55, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी सर विलियम जोन्स के द्वारा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है, भारत में पानी का सर्वाधिक किस प्रयोजन के लिए किया जाता है? तो दोस्तों ये सिंचाई के लिए, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। अगला जो है 57 देखें, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी CSP का गठन किस वर्ष हुआ था? तो ये 57 अगर हम देखें दोस्तों यहाँ पे 1934 में हुआ था, बी वाला जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 58 अगर देखें, दो संख्याओं का अनुपात 14 रेशियो यहाँ पे देख सकते हैं 25 है, यदि उनके बीच का अंतर 264 है तो दोनों संख्याओं में से छोटी संख्या है। 58 का जो करेक्ट आंसर होगा वो 336 होगा, यानी बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे अगला क्वेश्चन जो दिया गया है 59 देखें तो झारखंड का घाटशिला किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो झारखंड का जो घाटशिला है दोस्तों वो किस खनिज के लिए उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये जो है वो तांबे के लिए है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। 60वां 60 क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, नवंबर 2024 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित होने वाला है? तो ये जो है बाकू अजरबैजान में, ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। 61 में देख पा रहे होंगे कौन सी नदी भारत और नेपाल के बीच सीमा बनाती है? तो ये काली है, इसमें कुछ सोचना नहीं है। 62 देख पा रहे होंगे, सड़क प्रकाश में उपयोग आने वाले बल्बों को जोड़ा जाता है, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा समानांतर क्रम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 63, विश्व का कौन सा देश अपने संविधान में गर्भपात का अधिकार सुनिश्चित करने वाला पहला देश बना? तो वो है आपका फ्रांस। 63 का आपका हो जाएगा फ्रांस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है 64, 26/11 मुंबई आतंकवादी हमलों के दौरान 26/11 मुंबई आतंकवादी हमले के दौरान अपनी भूमिका के लिए प्रसिद्ध डॉक्टर सदानंद दाते को मार्च 2024 में निम्नलिखित में से किस बल के प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया था? तो वो किसके रूप में किया गया है? ई वाला जो है इसमें कोई नहीं होगा दोस्तों, उपयुक्त में से कोई नहीं, ई वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला जो ऑप्शन क्वेश्चन यहाँ पे है, एक कमरा 8 मीटर लंबा, 6 मीटर चौड़ा और 10 मीटर ऊंचा है, तो कमरे में रखे जा सकने वाले सबसे लंबे खंभे की लंबाई पूछा गया है, तो इसका ऑप्शन सी वाला होगा, यानी जो है 10 √2 मीटर यहाँ पे देख सकते हैं। भारत के राष्ट्रीय पुस्तकालय ने अपनी यात्रा किसके उद्घाटन के साथ शुरू की थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मार्च 1836 में Calcutta public library, option C correct हो जाएगा। 67 अगला क्वेश्चन जो है, प्रकाश की और पौधों के झुकाव का मुख्य कारण है, तो ये है आपका प्ररोह के छायादार भाग की ओर ऑक्सीन का विसरण, ऑप्शन सी इसका करेक्ट है क्वेश्चन नंबर 67 का। अब यहाँ पे 68 पर हम लोग आएंगे, निम्नलिखित में से कौन सा उन 4 पायलटों में से नहीं है जिन्हें 2024-25 के लिए योजनाबद्ध अंतरिक्ष में इसरो के गगनयान मिशन के लिए अंतरिक्ष यात्री बनाने के लिए प्रशिक्षित किया गया है? तो इसका जो दोस्तों होगा इसमें से कोई नहीं है, तो ऑप्शन ई जो है करेक्ट हो जाएगा, इसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं है। 69 देखें तो सुब्रमण्यम और नायडू ने राहत कोष में कुछ पैसे दान दिए किए। नायडू द्वारा दी गई राशि सुब्रमण्यम द्वारा दी गई राशि से रुपये 125 अधिक है। यदि उनके द्वारा दान की कुल धनराशि 975 रुपये है तो सुब्रमण्यम द्वारा दान की गई धनराशि है। तो 69 को अगर आप सॉल्व करेंगे तो दोस्तों आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 425। आखिरी क्वेश्चन है आपका जीएस का, जनवरी 2024 में देश के चुनाव आयोग के फैसले के खिलाफ पेशावर उच्च न्यायालय के एक फैसले द्वारा इमरान खान की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी को बहाल किया गया। चुनावी प्रतीक क्या था? तो दोस्तों इसका जो चुनावी प्रतीक था वो था cricket bat, option C correct है। तो ये थे दोस्तों आपके 40 क्वेश्चन जो जीएस के थे, जिसको लेकर के 3 से 4 क्वेश्चन पे आपके डाउट बने थे, जो कि मैंने आप सभी को क्लियर कर दिया है। तो जिनको भी लग रहा है कि हाँ ये क्वेश्चन सही है तो आप अपने नंबर को काउंट कर सकते हैं यहाँ पे। दूसरा दोस्तों NCERT से मैंने देखा है, सारी चीज़ें चेक की हैं, उसके बाद मैंने आप सभी को ये सारी चीज़ें क्लियर की हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो cut off की अगर बात कर लें, यहाँ पे cut off को लेकर के भी काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट थे। तो दोस्तों अगर आप UR से हैं, जनरल हैं, तो यहाँ पे आप 90 है, अगर आपका 90 प्लस है तो आप लोग यहाँ पे सेफ मानिए। EWS की बात करें, EWS का अगर यहाँ पे 85 प्लस जा रहा है तो आप लोग यहाँ पे अपने आप को सेफ मान सकते हैं, उम्मीद लगा सकते हैं। BC दोस्तों, BC EBC की अगर हम बात कर लें यहाँ पे BC EBC की, तो आपका जो है दोस्तों यहाँ पे 82 प्लस होने वाला है, यहाँ पे 82 84 86 इस तरह से, तो 82 प्लस होने वाला है। तो I hope कि दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी क्वेश्चन को लेकर के। और ये सभी के लिए था, जैसा कि general paper सभी का, चाहे आपने SST से दिया हो या फिर साइंस मैथ्स से दिया हो या फिर आपका इंग्लिश हिंदी जो भी हो लैंग्वेज में और उर्दू हो, तो सभी का जो है GS का पेपर है सेम ही है। तो ये थी दोस्तों इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आप सभी को दे दी। बाकी अब आपके मन में कोई डाउट होगा इससे रिलेटेड तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.